नमस्ते बच्चों, आज हम प्रश्नवाचक विराम चिन्ह की पहचान करना और लिखना सीखेंगे। क्या आप तैयार हैं?
हेलो रानी, कैसी हो? मैंने आज एक मज़ेदार खेल देखा है, क्या तुम मेरे साथ खेलोगी?
ज़ोई, मैं खेल नहीं सकती। मुझे प्रश्नवाचक चिन्ह से जुड़े कुछ सवालों का हल करना है। क्या तुम मेरी मदद प्रश्नों का हल करने में करोगे? उसके बाद मैं तुम्हारे साथ वो मज़ेदार खेल खेल सकती हूँ।
चलो हम मिलकर इन प्रश्नों को हल करते हैं।
बच्चों, क्या आपको पता है कि हम प्रश्नवाचक चिन्ह वाक्यों में कब लगाते हैं? जब किसी वाक्य में प्रश्न पूछकर वाक्य को समाप्त किया जाता है तो उस वाक्य के अंत में प्रश्नवाचक विराम चिन्ह लगाते हैं। जैसे, क्या तुमने खाना खाया? इस वाक्य में मैंने आपसे एक प्रश्न पूछा, इसीलिए हमने इस वाक्य में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग किया। ज़ोई ने भी जब रानी से खेलने जाने के लिए पूछा, क्या तुम मेरे साथ खेलोगी, तो उसने भी वाक्य के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग किया था। क्या आप बता सकते हैं रानी ने प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग किस वाक्य में किया था? बिल्कुल सही, जब रानी ने ज़ोई से पूछा था कि क्या तुम मेरी मदद प्रश्नों को हल करने में करोगी? इस वाक्य में रानी ने ज़ोई से प्रश्न किया है, इसीलिए इस वाक्य के अंत में प्रश्न विराम चिन्ह का प्रयोग किया गया। बच्चों, क्या आप बता सकते हैं इस वाक्य में प्रश्नवाचक चिन्ह कहाँ लगेगा? क्या तुम्हें मीठा पसंद है? बिल्कुल सही, हम इस वाक्य के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग करेंगे। ज़ोई और रानी वाक्यों में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग कर ही रहे थे कि वहां गैफी आ गई और उसने उन दोनों से पूछा।
तुम दोनों क्या कर रहे हो?
रानी और ज़ोई जोर जोर से हंसने लगे। उन्होंने गैफी को बताया कि वे दोनों प्रश्नवाचक चिन्हों से जुड़े कुछ वाक्यों को हल कर रहे थे और उसने भी उनसे आते ही एक प्रश्न पूछ लिया, तुम दोनों क्या कर रहे हो? रानी ने भी सभी वाक्यों में प्रश्नवाचक चिन्ह का उपयोग कर लिया था और अब वे तीनों ज़ोई का बताया हुआ नया खेल खेलने लगे। बच्चों, अब आपकी बारी है स्क्रीन पर दिए गए कुछ वाक्यों में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग करने की। वाक्यों में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग करके इसे अपनी कॉपी में लिखें और अपने दोस्तों और परिवार के साथ अपना उत्तर साझा करें।
इस वीडियो में हमने प्रश्नवाचक विराम चिन्ह की पहचान करना और लिखना सीखा।